हलो दोस्तों नमस्ते कैस्टों अब सब मेना नाम में मानर प्रायर आप दगरों हिंदर एक वीडियो और इस वीडियो के अंदर बात करने बाले है MSM Extended जोकि Android 10 को पर बेस करके तयार क्या गया है कस्टम रम उसको आमने इंशर कर लिया है अगर आपके पास दोस्तों रेड्मी 4A है और और कोई डिवाइस है दोस्तों शामी के तरफ से सकी रेड्मी नोट 4, MIA1 और रेड्मी 5 प्रो बहुत सरी डिवाइस के लिए दोस्तों यह रम अवेल हुआ है अगर आप इस रम को राउट करना चाहते हूँ तो इस रम का ओल डिवाइस का लिंग में आपको नीचे डिस्क्रिप्शन वाक्स में प्रोइट कर दूँगा उसके साथ दोस्तों जो अपना प्यारा रेड्मी 4A है उसके अंदर जो रम है उसका भी लिंग में आपको नीच डिस्क्रिप्शन वाक्स में प्रोइट कर दूँगा अगर आपके बास रेडमी 4A है और और कोई डिवाइस है अगर आप इस रम को इस्वा करना चाहते हो अपने डिवाइस के अंदर तो डाउनलोर लिंग आपको नीचे डिस्क्रिप्शन वाक्स में मिल जाएगा उसे सा पहले यहाँ पर दोस्ता हमने कुछ ट्विक्स को एपलाई किया है इस रम के अंदर उसके बार दोस्ते जो रम में बहुत ही बैतर निदिखता है और यहाँ पर mostly सभी फीचर काम करती इस रम के अंदर जो की काफी अच्छी बात है अगर है बात कर दो दोस्तों यहाँ पर 10 के साथ आपको यहाँ पर मिलती है पहले आपको मैं सेरीस में जाके दिखाना चाहूँगा और यहाँ पर एंडर्ट वर्सन एंडर्ट आपको 10 मिल जाती है यहाँ पर दोस्तों जो security patch है दोस्तों December 5 2019 का है Redmi 4 के अंदर है यह दोस्तों लास्ट बील है पर और जितने भी डि जो कि काफी अच्छा माना जाता है इस राम के रिए जो रॉम है काफी ज़्यादा फिटर के साथ आता है बहुत सरी कस्टरमेशन है और जो की बहुती बढ़ीया काम करती है Redmi Note 4 के अंदर है Redmi 4A के अंदर भी यहाँ पर सपोट आती है यहाँ पर देखिए जो टॉगल से इस ट्रांस्सपरेंट ग्लास की तरह काम करता है आपकर जो कैमेरा है अगेरा अवने के बात दोस्तों आपका जो फोन है दोस्तों जो बैकगौन है अपका फोन का पीछे बैकगांड नहीं उसी भी आप देख पाऊगे यहाँ पर देख्रों कुछ इस तरह से दिखते है जो कि बहुत ज़्यादा बैटरी को कॉंसों करते हैं क्योंकि हर वक्त जो कैमेरा है आपका फोन के अंदर रहता है पर थोड़ा सा मज़े के लिए अच्छा है आप चाहुती से यूज़ कर सकतो आपने डिवाइस के अंदर अब यहापर फिलाल में इसे बंद करने वाला हूँ यहापर हम बंद कर देते हैं इस अप्शन को इसके बाद दोस्तो में यहापर कुछ-کुछ यूश क्Reican को इस्को इस्टर किया हूँ आगर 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 आपको कोई भी दिक्केत नहीं आएगी और एक कुछ डिफल्ट कैमेरा कुछ इस तरह से दिखता है दोस्तों पहुम है सिस्वाम का काफी अच्छा है यहापर दोस्तों आपको इस्वाम के अंदर नहीं मिलता है बाकि दोस्तों आपको यहापर एजो रहों में ए ए योई और उपेन स्वर्ण के तदा है चलते दोस्तों थोड़ा से रिस के अंदर आपको पहले ही मिल गया थी एक्स्टेंशन बहुत सरी कस्टेमेशन है आप देखिए सो बटन से चलते दोस्तों बात पहले मिलते है वोलियाम रोकर्स यहापर दोस्तों मुजिक कंड्रल कर सकते हो वोलियम को वेक कर सकतो, यहाँ पर अलग से सरीज दिया गया है, उसके बाद जो hardware की से उसे disable कर सकतो, की सको swipe कर सकतो, उससे बाद accidental touch का option है, जो backlight है, उससे अब यहाँ से enable कर सकतो, button touch का option मिलता है, और यहाँ पर देखिए बहुत सारी option के साथ यह ROM आता है, home button के like से मिलता है, तो customization के माल में यह ROM बहुती बढ़िया है, decode room के अंदर चलते हैं दोस्तो, यहाँ पर आपको embedded display option मिलता है, निया notification के अंदर, animation, यहाँ पर हमने ROM को ensure करने के बाद ही मालम चलेगा, जो कि आपको बहुती परसंद आने बाला है, आप चाहो तो animation को fast भी कर पाओगे, यहाँ पर आपको battery styles मिल जाती है दोस्तो, यहाँ पर देखिए हमने battery को थोरसा customize किया है, जो lock skin है, उसे भी हमने थोरसा customize किया है, जो कि देखने में काफी अच्छा दिखता है, यहाँ पर आपको दोस्तो battery icon के अंदर changes कर सकतो, battery percentage के अंदर आपको यहाँ पर changes कर सकतो, इस wrong के अंदर, उसके बाद, यहाँ पर आपको clock settings मिल जाती है, यहाँ पर clock changes कर सकतो, right lap कर सकतो, MPM को select कर सकतो, battery position को, इसका सथ date position को changes कर पाओगे, carrier level settings यहाँ पर आपको मिल जाती है, service बार लोग यहाँ पर आपको मिलती है, अगर आप यहाँ पर service बार के अंदर को भी logo को show करना चाते हो, तो भी आप यहाँ पर कर सकतो, देख पाओगे, उपर शायद आप दिखाई देगा होगा, यहाँ सब color को भी change कर सकतो, black कर दता हो, तो शायद आपको और भी अच्छ कर सकतो, बैटरी बार के अंदर changes कर सकतो, यह रहाँ तो डिकर मो, रून के बात आता है, gestures, यह उस पी अपको gestures मिलता है दोस्तो, navigation के साथ, on screen gestures को भी आप इस वाम के अंदर use कर पाओगे, lock screen के अंदर double tap करने के से बंद हो जाएगा, sleep में चला जाएगा, lock screen के अंदर आपको आपको यहाँ पर settings मिलते है, so धेर सारी option है, जो कि आपको खुछ से track कर कर देखना चाहिए, और power menu के अंदर भी आपको option मिलता है, यहाँ साथ जो power menu का opacity है, उसे रहाँ सथ background amount है, उसे change कर सकतो, power menu का जो settings है, animation है, उसे भी change कर पाओगे, देखिए, यहाँ से हम इसे top कर दे देखते कि सरसात है, so उपर से आएगा, so बहुत सारी settings है, जो कि आपको try करना चाहिए, रॉम के अंदर बहुत सारी feature है, बहुत सारी, so आप जार दूस से में आपको recommend करता हूँ, आप इस रॉम को try कीजिए, यहाँ पर आपको advanced register का option मिल जाती है, lockdown कर सकतो हो, और quick settings के system series के अंदर मिलती है, alarm blocker, बहुत सारी series आपको मिलती है, उसके बाद यहाँ पर aggressive battery का भी option मिलता है, जो battery server की तरह काम करेगा, और यहाँ पर आपको दोस्तो, बहुती धेड़ सारी option के साथ साथ यहाँ पर आपको कुछ extra option के अंदर gaming mode मिल जाती है, dedicated gaming mode यहाँ पर है, rounded corner के आपको यहाँ पर settings मिल जाती है, animation, charging animation के लिए है, wake up charge के लिए है, so ठेट सरी आपको यहाँ पर option मिलती है, उसके बाद बार कतले है, इस रॉम का battery life किस तरह से, so दोस्तो यह जो phone है, इस फोन के आंदर यह बहुत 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 इन काम कर रहा है, battery life इस रॉम का आपको बढ़िया है, दोस्तो बहुत से customization है, और यहाँ पर आपको dark mode मिलता है, game, diver, preference भी मिल जाती है, जो की one of the best है, और यहाँ आपको ascent color और font को भी change कर सकतो हो, और यहाँ पर आपको face अलग नहीं मिलता है, दोस्तो finger bit sensor मिलता है, अगर आपका device support करता है, तो बाकी यह ज ज़रू से recommend करते हो, इस ROM को try करके देखिए, इस ROM का promise भी आच्छा है, इस ROM का betty life भी आच्छा है, आप इस ROM को ज़रू से use कर सकतो हो, आपने Redmi 4A के अंदर, जो भी device के लिए ROM एवलेबल हो, तो बहुत आपको यह वीडियो पसने होगा, अगर आपको यह वीडियो पसने है उसके साथ उसके अंदर root install होना चाहिए, उसके साथ TWA recovery की और कोई भी custom recovery आपके Redmi 4A के अंदर install होना चाहिए, root और TWA recovery हो must है, उसके सिम्पली आप जुस्तों power button और volume आप बटन को क्लिक करके custom recovery के अंदर आपको boot होना पड़ेगा, इस वीडियो के दरान मेने Redmi 4A के अंदर, मैंने जो fox recovery है, उससे यूज किया हूँ, orange fox recovery project को, आप कोई भी recovery की यूज कर सकतो हो, कोई भी custom recovery की यूज कर सकतो हो, बर TWA recovery recommended है, सबसे पहले आपको क्या करना होगा तो निंचे description box में link मिल जाएगा, वहापर से आपको ROM को और GApps को डाउलोड करना होगा, डाउलोड करने internal storage को छोड़ के data cache, data week, जितने बाहा है जोस्तो सभी को select करके, आप पर आपको swipe करके wipe करते ना होगा, यह करना mandated ही है, wipe करने के बाद आपको आना होगा जोस्तों install के अंदर, जिस भी folder के अंदर आपने ROM और GApps को download किया है, उस folder में जाके पहले ROM को select करना होगा, उसके बाद आपको GApps को select करना होगा, उसके बाद simply swipe करके flash करते ना होगा, flashing हो जाने के बाद आपको simply reboot में जाके system में tag करना होगा, उसके बाद आगर आपको no waste के तरह notification आये, तो swipe कर देना, उसके बाद पहला boot में दूस्तो 5-10 minute time लेगा, पर उसके बाद आपको जो phone boot हो जाएगा, त अपने Redmi 4D के अंदर, यह जो दोस्तों पोसेस है, यह universal पोसेस है, सभी device के अंदर, इसी तरह से दोस्तों कस्टम रों को इस्ट्रोल करना होता है, तो आप गर आपको पता है किस तरसे कस्टम रों को इस्ट्रोल करते हैं, तो बहुत अच्छी बात है, तो मैं आश्रकार हो दोस्तों एफ वीडियो को पस्ने होगा, फिर से लाइक करदेना, श्यार करदेना, सब्सक्राइब करदेना, बाई